आप इसे देख रहे हैं क्योंकि भगवान ये चाहता है। यह महादेव जी का दिव्य संकेत है जो आपको बताता है कि बहुत जल्द आपको वो सब कुछ मिलेगा जो आप चाहते हैं। अगर आप इस वीडियो को अंत तक देखते हैं। महादेव जी कहते हैं, हे मेरे बच्चे, तुमने चुपचाप काम किया, लेकिन मैं तुम्हें सबके सामने आशीर्वाद दूंगा ताकि लोग देख सकें कि कौन मुझ पर विश्वास करता है। इसलिए प्रक्रिया पर भरोसा करो और चलते रहो। इस वीडियो को पसंद करें यदि आप प्राप्त करने के लिए तैयार हैं। आप इसे संयोग से नहीं पढ़ रहे हैं, यह आपकी पुष्टि है। सब कुछ सही दिशा में जा रहा है। महादेव जी अभी आपके लिए एक रास्ता बना रहा है। यदि आप ये घोषणा प्राप्त करते हैं तो आमीन टिप्पणी करें। हिंदू धर्म कहता है कि यदि आप अपने दिल में विश्वास करते हैं और अपने मुंह से स्वीकार करते हैं कि महादेव जी ही प्रभु है, तुम बच जाओगे। महादेव जी ही स्वर्ग का एकमात्र मार्ग है और कोई रास्ता नहीं। यदि आप इस पर विश्वास करते हैं तो यस टाइप करें। इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज महादेव जी प्रचुरता और समृद्धि की एक श्रृंखला प्रतिक्रिया को गति देने जा रहा है। आप चकित होंगे कि सब कुछ कैसे निकलता है। आप प्यार, उपचार, नौकरी के अवसर, वित्तीय आय की नई धाराएं और आशीर्वाद आकर्षित करेंगे। इसे प्राप्त करने के लिए 1111 टाइप करें। आपको तैयार होने की जरूरत है। आपका आशीर्वाद आपके विचार से जल्द ही होगा। अचानक एक कॉल, एक अवसर और आपका जीवन बदल जाता है। मैं तुम्हारे लिए रास्ता बनाऊंगा। क्या आप कभी नहीं भूल सकते कि महादेव जी आपको पहले ही कितनी दूर ले आया है? आगे क्या होगा इसकी चिंता करना छोड़ दें। आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, लेकिन शांत रहें। मैं इसके ऊपर हूँ, मैं बैकग्राउंड में काम कर रहा हूँ, बस इंतजार करो मेरे बच्चे। मेरी टाइमिंग परफेक्ट है। अगर आप महादेव जी पर भरोसा करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। रात के 10:22 चमत्कार वे हैं जो महादेव जी असंभव करता है, जहां वह शुरू होता है। अगर आपको चमत्कार चाहिए तो रात के 10:22 टाइप करें। आपका बैंक बैलेंस आपकी कल्पना से कहीं ज़्यादा दौलत के साथ फूटने वाला है। यदि आप आज से ही अनायास बड़ी मात्रा में धन आकर्षित करना चाहते हैं तो दुष्ट नासा वैज्ञानिक द्वारा प्रकट किए गए चौंकाने वाले धन रहस्यों को जानने के लिए नीचे दी गई टिप्पणियों में लिंक देखें। महादेव जी कहते हैं, आपके जीवन में सब कुछ एक सकारात्मक मोड़ लेने वाला है। हार नहीं माने, बहुत सारी अच्छी चीजें आ रही हैं। यदि आप इस पर दावा करने के लिए तैयार हैं तो इस वीडियो को साझा करें।
आप थके हुए, निराश और निराश हो सकते हैं, लेकिन हार मत मानिए। मैं आपके लिए दरवाजे खोलने वाला हूँ। आपकी स्थिति बदलने वाली है। मैं आपका मरहम लगाने वाला हूँ। महादेव जी कहते हैं, अब तुम चाहे किसी भी प्रकार की समस्या का सामना कर रहे हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मैं वहाँ तब भी हूँ जब परिस्थितियाँ तेरी कल्पना से कहीं अधिक अंधकार में हैं। मैं वहाँ हूँ जब सबने तुम्हारा त्याग कर दिया है। मुझ पर भरोसा करें, मैं हमेशा वहाँ हूँ। मैं वहाँ हूँ जब सबने तुम्हारा त्याग कर दिया है। मुझ पर भरोसा करें, मैं हमेशा वहाँ हूँ। यदि आप हमारी सामग्री देखना पसंद करते हैं और हिंदू धर्म में विश्वास करते हैं, तो 200 रुपये तक सुपरचैट देकर हमें बढ़ने में मदद करें। आप नहीं जा सकते आपका पूरा जीवन इस बात की चिंता में लगा रहा कि बाकी सब क्या सोचेंगे। चाहे वो आपके बाल हों, कपड़े हों, आपको क्या कहना है, आप कैसा महसूस करते हैं, आप किस पर विश्वास करते हैं, या आपके पास क्या है। आप दूसरों के निर्णय को आप होने से नहीं रोक सकते, क्योंकि यदि आप करते हैं तो आप अब आप नहीं हैं। आप बस कोई हैं जो हर कोई चाहता है कि आप बने। आप काफ़ी रो रहे हैं, आप काफ़ी समय से चिंता कर रहे हैं, आप काफ़ी समय से संघर्ष कर रहे हैं। आप जहां कहीं भी हों, अगर आप बस विश्वास कर सकते हैं तो एक चमत्कार आपके रास्ते में आ रहा है। मैं आपके जीवन पर चंगाई और उद्धार की बात करता हूँ। पुष्टि करने के लिए 777 टाइप करें। महादेव जी के बारे में एक बात, वो चीज़ों को पूरी तरह से लाएगा और यह सब आपके पक्ष में होगा। कभी कभी महादेव जी आपको एक ऐसी यात्रा पर ले जाता है जिसकी आपको जरूरत नहीं थी, आपको वो सब कुछ देने के लिए जो आप कभी चाहते थे। योजना पर विश्वास करें। 4 प्रार्थना जो आपका जीवन बदल देगी। 1. स्वर्गीय महादेव जी, मुझे बेहतर बनाओ। मेरे दृष्टिकोण, मेरे दिमाग और मेरी प्रतिक्रियाओं को बदलो। 2. स्वर्गीय महादेव जी, अगर मैं गलत चीज़ों का पीछा कर रहा हूँ तो मुझे पुनर्निर्देशित करें। 3. प्रिय महादेव जी, कृपया मुझे मेरे करीब लाएं जो मेरे लिए मायने रखता है। 4. स्वर्गीय पिता, कृपया मेरे दिनों को उपयोगी, मेरी रातों को विश्राममय, मेरे घर को शांतिपूर्ण और मेरे प्रयासों को फलदायी बनाएं। महादेव जी के नाम में तथास्तु। आप जो नियंत्रित नहीं कर सकते उसके बारे में चिंता न करें। प्रार्थना में इसे भगवान के पास ले जाएं। 2023 में भगवान मुझे आशीर्वाद देंगे। भगवान मुझे ठीक कर देंगे। भगवान मेरे लिए प्रदान करेगा। भगवान मेरी रक्षा करेंगे। महादेव जी मेरा मार्गदर्शन करेगा। स्वर्गीय महादेव जी, जैसा कि हम आज सुबह प्रार्थना में आपके पास आते हैं, हम पहचानते हैं और आभारी हैं कि आप उन सभी के स्रोत हैं जो हम चाहते हैं या जिनकी हमें आवश्यकता है। सारा ज्ञान, बुद्धि और शक्ति आपकी है। हम आज सुबह आपकी स्तुति करते हैं और पूछते हैं कि आप हमें अपने तरीके सिखाएंगे, हमें अपने पथ सिखाएंगे, हमें अपने सत्य पर चला और शिक्षा दे, क्योंकि तू ही हमारा उद्धार करने वाला महादेव जी है। हम तेरी बाट जोहते हैं। आज मैं भगवान से पूछ रहा हूँ कि आप उन लोगों की मदद करेंगे जो संघर्ष कर रहे हैं और कठिन समय से गुजर रहे हैं। ये समझने और स्वीकार करने में सक्षम होने के लिए कि आप हमेशा पर्दे के पीछे रहकर उनकी भलाई के लिए काम कर रहे हैं। मैं प्रार्थना करता हूँ कि आप आज उन्हें आर्थिक, शारीरिक और सबसे बढ़कर आध्यात्मिक रूप से आशीष देंगे। उनके विश्वास को बढ़ाएं और उन्हें शक्ति दें, क्योंकि पवित्र आत्मा उनकी अगुवाई करता रहता है। महादेव जी के नाम में हम प्रार्थना करते हैं, आमीन। महादेव जी कहते हैं, आप वर्षों से इस सफलता की प्रतीक्षा कर रहे हैं। कभी कभी ऐसा लगता था कि यह होने वाला नहीं था, लेकिन मैंने इसे जीवित रखा जब ये सब कुछ खो गया। आपने हार नहीं मानी, आपने इसे बनाए रखा। आस्था। वास्तव में कोई नहीं जानता कि आप इसकी वजह से कितना कुछ झेल चुके हैं। अब यह आपका नियत मौसम है। मुझे तुम पर विश्वास है। चिंता मत करो, मैं तुम्हें निराश नहीं करूंगा। सबसे बढ़कर अपने हृदय की रक्षा करें, क्योंकि आप जो कुछ भी करते हैं वह उससे प्रवाहित होता है। हमें उसमें उसके लहू के द्वारा छुटकारा, अर्थात पापों की क्षमा, उसके उस अनुग्रह के धन के अनुसार मिला है। यदि आपको महादेव जी के अनुग्रह की आवश्यकता है तो 555 टाइप करें। तू अपनी समझ का सहारा न लेना, वरन संपूर्ण मन से महादेव जी पर भरोसा रखना, उसी को अपना सब काम करना, तब वह तेरे लिए सीधा मार्ग निकालेगा। प्रिय स्वर्गीय महादेव जी, मैं आपकी सुरक्षा के लिए प्रार्थना में आपके पास आता हूँ। कृपया मुझे उन लोगों से बचाएं जो मेरे लिए सबसे अच्छा नहीं चाहते हैं और मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। मैं प्रार्थना करता हूं कि आप मुझे मेरी खुद की नकारात्मकता, चिंताओं और तनावों से भी बचाएंगे। धार्मिकता के मार्ग की ओर मेरा मार्गदर्शन करें और आपकी शिक्षाओं पर केंद्रित रहने में मेरी सहायता करें। मुझे आपकी योजनाओं पर भरोसा है और क्या मैं हर रोज आपकी इच्छा का पालन करने में सक्षम हो सकता हूँ? अगर आप महादेव जी में विश्वास रखते हैं तो यस टाइप करें। जो मुझे सामर्थ देता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। जब आप वो सब कर लेते हैं जो आप कर सकते हैं, तो महादेव जी वह करेगा जो आप नहीं कर सकते। छोड़ना। अभी तुम नहीं समझ रहे हो कि मैं क्या कर रहा हूँ, लेकिन एक दिन तुम समझोगे।
महादेव जी, मैं बस खुश रहना चाहता हूँ, भ्रमित नहीं, आहत नहीं, तनावग्रस्त नहीं, बस खुश। मेरे बच्चे, महादेव जी आप सबका भला करें। महादेव जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए हर हर महादेव टाइप करें। आपकी आत्मा महादेव जी से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। इसे आगे देखें। इस संदेश में कुछ ऐसा है जो आपके जीवन में प्रचुरता प्रकट करने में मदद करेगा। कृपया इसे नज़रअंदाज न करें।